हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम and welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Hyaluronic Acid का कंप्लीट रिव्यू। इस वीडियो में इन डिटेल मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि Hyaluronic Acid किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है और इसे क्यों इस्तेमाल करना चाहिए इस बारे में। तो चलिए गाइस, आज की वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल बात कर लेते हैं इसकी पैकेजिंग की। तो यहाँ पर मेरे पास TheOrdinary brand का Hyaluronic Acid अवेलेबल है। ये आपको किसी भी अच्छी ऑनलाइन वेबसाइट से मिल जाएगा या फिर अगर आप बाय करना चाहती हैं लोकल मार्केट से तो आप किसी अच्छी कॉस्मेटिक शॉप से इसे बाय कर सकती हैं। इसके बॉक्स के ऊपर आपको सारी डिटेल्स मिल जाती हैं किस तरह से आपने इसे यूज़ करना है, उसके अलावा इसमें जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ हुए हैं उनके बारे में। जल्दी से इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने पर ये आपको ग्लास बॉटल की पैकेजिंग में मिलता है। इसमें आपको जो क्वांटिटी मिलती है वो आपको थर्टी एम एल मिलती है। और ये जो Hyaluronic Acid है ये TheOrdinary brand का Hyaluronic Acid है जिसका रिव्यू मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो आप किसी भी ब्रांड का Hyaluronic Acid बाय कर सकती हैं जो भी अफोर्डेबल आपको लगे। लेकिन अगर बेस्ट Hyaluronic Acid की बात की जाए तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप TheOrdinary brand का Hyaluronic Acid ही यूज़ करें। अब बात कर लेते हैं कि इसे किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप इसे डे टाइम में भी यूज़ कर सकती हैं, नाइट टाइम में भी यूज़ कर सकती हैं। इसे यूज़ करने से पहले आपने अपने फेस को अच्छे से वॉश करना है, then cleansing करनी है और अपने फेस को थोड़ा सा आपने वेट रखना है, यानी कि बिल्कुल आपने ड्राई नहीं करना अपने फेस को, थोड़ा सा गीला आपका फेस होगा। तो then आप इसके टू ड्रॉप्स अपने हैंड के ऊपर लेंगी और इसे अपने फेस के ऊपर डैप डैप करके अप्लाई कर देंगी। तो ये Hyaluronic Acid आपकी स्किन में बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा। आफ्टर then आपने क्या करना है कि आप इसके ऊपर कोई से भी अच्छे ब्रांड का मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकती हैं। जैसे कि अगर आप डे टाइम में यूज़ कर रही हैं Hyaluronic Acid को, then आप किसी भी अच्छे ब्रांड का मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकती हैं। आफ्टर then आपने उसके ऊपर सन ब्लॉक ज़रूर अप्लाई करना है। यहाँ पर मेरे पास न्यूट्रोजिना ब्रांड का मॉइस्चराइज़र अवेलेबल है। ये आप जब अप्लाई करेंगे अपने फेस के ऊपर तो इसमें एस पी एफ ट्वेंटी फाइव भी है, तो आपको अलग से सन ब्लॉक यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आप ऑर्डिनरी ब्रांड का Hyaluronic Acid सीरम यूज़ नहीं करना चाहती तो आप न्यूट्रोजिना ब्रांड की हाइड्रा बूस्ट जेल क्रीम आती है, इसमें भी Hyaluronic Acid अवेलेबल होता है, तो आप ये यूज़ कर सकती हैं। अगर आपको सीरम्स पसंद नहीं है तो आप ये वाटर जेल जो क्रीम आती है आप वो यूज़ कर सकती हैं, it's up to you. अब बात कर लेते हैं मॉइस्चराइज़र की। तो मॉइस्चराइज़र इसलिए अप्लाई किया जाता है कि जो हम Hyaluronic Acid अप्लाई करते हैं वो हमारी स्किन से उड़ ना जाए, वेपरेट ना हो जाए, तो इसलिए हम मॉइस्चराइज़र ज़रूर अप्लाई करते हैं आफ्टर Hyaluronic Acid. यहाँ पर आप चाहें तो न्यूट्रोजिना ब्रांड का मॉइस्चराइजिंग लोशन ले सकती हैं या फिर आपके पास जो भी मॉइस्चराइजिंग लोशन है या क्रीम है आप वो यूज़ कर सकती हैं, it's up to you. अगर आप नाइट टाइम में इसे यूज़ कर रही हैं तो आप इसके साथ कोई सी भी नाइट क्रीम अप्लाई कर सकती हैं आफ्टर then इस सीरम को अप्लाई करने के बाद। I hope so कि आप लोगों को इस सीरम का रिव्यू अच्छा लगा होगा और आपको पता चल गया होगा कि आपने इसे किस तरह से इस्तेमाल करना है। अब बात कर लेते हैं कि Hyaluronic Acid को क्यों यूज़ किया जाता है। Hyaluronic Acid को यूज़ किया जाता है स्किन को मॉइस्चराइज रखने के लिए और स्किन को यानी कि स्मूथ एंड सप्पल रखने के लिए Hyaluronic Acid यूज़ किया जाता है।
जैसे कि आपने देखा होगा कि जो बेबीज़ होते हैं उनकी स्किन बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज होती है, बहुत ज़्यादा ग्लो कर रही होती है और जैसे जैसे एज बढ़ना स्टार्ट होती है हमारी हमारी स्किन डल हो जाती है, हमारी स्किन इतनी मॉइस्चराइज नहीं रहती और हमारी स्किन के ऊपर रिंकल्स और फाइन लाइंस आने लग जाते हैं। हमारी स्किन जो है वो ग्लोइंग नज़र आए, हमारी स्किन मॉइस्चराइज रहे और अगर आप Hyaluronic Acid डेली बेसिस पे यूज़ करते हैं तो ये आपके चेहरे पे आने वाली फाइन लाइंस और रिंकल्स को भी आने से रोकने का काम करता है। जैसे कि नॉर्मली ड्राई स्किन जिनकी होती है उनकी स्किन के ऊपर बहुत जल्दी रिंकल्स आने लग जाते हैं, फाइन लाइंस आने लग जाती हैं, तो उनके लिए मस्ट है कि वो Hyaluronic Acid को डेली बेसिस पे ज़रूर यूज़ किया करें। उसके अलावा भी हर स्किन टाइप के लोगों को Hyaluronic Acid मस्ट यूज़ करना चाहिए। I hope so guys आप लोगों को Hyaluronic Acid का रिव्यू अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये रिव्यू अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप मुझे इंस्टा और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकती हैं। मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and अल्लाह हाफिज़।